दोस्तों मैं शिवम स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Shivam tutorial में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जो डिजिटल आंदोलन हुआ था बिहार के AKU के जितने भी इंजीनियरिंग स्टूडेंट थे उन्होंने ट्विटर पे एक कैंपेन चलाया था कि उन्हें Promote किया जाए या फिर ऑनलाइन Exam लिया जाए। तो दोस्तों अब हम देखेंगे कि क्या इस बात से यूनिवर्सिटी को कोई फ़र्क पड़ा है या फिर वो कुछ निर्णय लिया है या नहीं लिया है, या लेगा या नहीं लेगा, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले देखिए, आपने न्यूज़पेपर में इस तरह का एक न्यूज़ देखा होगा, मैंने कम्युनिटी पोस्ट पे भी डाला भी था कि Promote करने के लिए छात्रों का डिजिटल आंदोलन किया गया है। तो ये अगले Semester में Promote करने या फिर ऑनलाइन Exam लेने के लिए मांग की गई थी विश्वविद्यालय से। तो दोस्तों इसमें आपको पता होगा कि 1st semester का स्टूडेंट है उनका सेशन बहुत लेट हो रहा है, फिर और भी जितने Semester के स्टूडेंट हैं उनका भी थोड़ा-थोड़ा लेट चल रहा है। तो इसी को मांग को लेकर के बहुत सारे स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट भी किया था और दोस्तों बहुत सारे ने नहीं भी किया क्योंकि उन्हें लग रहा था कि ये सब फालतू का काम है, हम इसमें टाइम नहीं देंगे, तो वगैरह वगैरह। सबका अपना मन होता है, वो उस पर मैं कुछ नहीं बोलूँगा। लेकिन आपको बता दें कि जो यूनिवर्सिटी है वो अभी तक कुछ रिस्पॉन्स नहीं किया है। ऐसा नहीं है कि वो बोल दिया है कि आपको Promote कर दिया जाएगा या फिर ये आपको ऑनलाइन Exam ले लिया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं बोला है। ये न्यूज़पेपर में बस छपा है कि आपको Promote करने की मांग किया जा रहा है। तो यूनिवर्सिटी को भी कुछ बोलना चाहिए, लेकिन यूनिवर्सिटी अभी तक चुप है। इसका मतलब है कि वो न तो Promote करने के पक्ष में है और न ही वो ऑनलाइन Exam लेने के पक्ष में। तो दोस्तों देखिए, अब यूनिवर्सिटी भी मतलब कुछ रिस्पॉन्स कर रहा है, वो अभी एक्शन में है। तो इन्होंने क्या किया है कि जो रजिस्ट्रेशन डेट था, बहुत सारे स्टूडेंट जो फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट थे उनका AKU में जो रजिस्ट्रेशन हुआ था वो छूट गया था। तो जिनका छूट गया है वो उनका रजिस्ट्रेशन डेट बढ़ गया है, वो अठारह तक, अठारह जून तक रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। उसके बाद में बहुत सारे कॉलेज को मिड सेम Exam नहीं हुआ है तो Exam लेने का वो आदेश यूनिवर्सिटी दे चुकी है और बहुत सारे कॉलेज में भी Exam हो भी रहा है, बहुत सारे में पहले ही हो चुका है। तो जिनका नहीं हुआ है उनका भी जल्द हो जाएगा, इसके लिए आपको परेशान नहीं होना है। दोस्तों अब बात है कि क्या AKU पर सारे स्टूडेंट को Promote करेगा या नहीं करेगा। तो ये क्लियर है कि AKU किसी भी स्टूडेंट को Promote करने नहीं जा रहा है। अब इसका और भी वजह हो सकता है कि क्यों नहीं करने जा रहा है। तो देखिए, Promote करने के लिए अब बहुत सारे स्टूडेंट ऐसा बोलते हैं कि पिछले साल किया था, इस बार क्यों नहीं कर रहा है। तो इसका सीधा सा मतलब है कि जो हमारा यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन है यूजीसी, तो वो Promote करने के लिए नोटिस जारी किया था, सारे यूनिवर्सिटी को आदेश दिया था कि अगर आपका Exam लेने में वहाँ ज़्यादा दिक्कत है तो आप Promote कर सकते हैं, सारे यूनिवर्सिटी को दिया था। लेकिन इस बार ऐसा हुआ है कि यूजीसी साफ मना कर दिया है कि किसी को Promote नहीं करना। बीच में एक फेक न्यूज़ सर्कुलेट हो गया था कि यूजीसी सारे को बोल दिया है Promote करने के लिए, तो बाद में यूजीसी ने सफाई दिया कि नहीं, किसी को Promote नहीं करना है। तो इस बाबत ये यूनिवर्सिटी तो खुद से निर्णय ले ही नहीं सकता है।
उसके बाद में एक बात और है, अगर Promote ही करना होता तो मतलब इतना लेट सेशन क्यों करता, मतलब ऐसे भी पहले कर देता तो सेशन भी इसका समय पे चलता, तो ऐसा कुछ किया नहीं तो Promote नहीं करेगा। उसके बाद में एक और है, जो बिहार सरकार ने कोई भी आदेश यूनिवर्सिटी को नहीं दिया है कि आप Promote कर दीजिए, तो यूनिवर्सिटी के पास किसी भी प्रकार का कोई प्रेशर नहीं है, तो ये तो Promote नहीं करेगा। अगर बिहार सरकार उसको डायरेक्ट आदेश भी दे दे तो ये यूनिवर्सिटी है वो Promote कर सकता है। तो ये अभी इसका फिलहाल कोई चांस ही नहीं रहा है Promote करने का। उसके बाद में एक और ऑनलाइन Exam लेने की संभावना है, तो ऑनलाइन Exam लेने की संभावना भी AKU के पास है, वो चाहे तो ले सकता है। लेकिन इसमें भी है कि यूजीसी बोल दिया है कि मई में आप ऑफलाइन Exam नहीं ले सकते हैं, यानी कि बोला था कि जिस समय गर्मी की छुट्टी हो गई थी जून के बदले मई में, तो बोला गया था कि इस बीच कोई ऑफलाइन Exam नहीं होगा, ऑनलाइन आप चाहे तो ले सकते हैं मई में। लेकिन मई के बाद इन्होंने कुछ नहीं बोला है कि आगे आपको क्या करना है, ऑनलाइन लेना है या फिर ऑफलाइन लेना है, कुछ नहीं बताया गया है। तो अभी आप देखिए कि बिहार में जो कोरोना के केस है वो लगातार कम हो रहे हैं, लगातार कम हो रहे हैं, तो इससे आपका स्कूल कॉलेज खुलने की संभावना बढ़ गई है। यहाँ तो लॉकडाउन भी हट गया है, तो आपका बहुत ज़्यादा चांस है कि Exam ऑफलाइन ही यूनिवर्सिटी लेगा। और एक बात और है कि यूनिवर्सिटी है वो AKU, वो कभी ऑनलाइन Exam नहीं लिया, इसके पास संसाधन की कमी है तो इस कारण से नहीं ले पाता है। तो आपका ये भी चांस खत्म हो जाता है कि ऑनलाइन Exam लेगा, लेकिन चाहे तो मतलब अभी कुछ भी कर सकता है, लेकिन ले सकता है। लेकिन आज ही अगर यूजीसी नोटिस जारी कर दे Promote करने के लिए तो भी कर सकता है, लेकिन इसके बहुत कम संभावना रह गई है। तो दोस्तों आप देखिए कि जैसा बिहार के जो शिक्षा मंत्री हैं उन्होंने साफ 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 बोल दिया है कि अगले माह जो होंगे उससे क्रमवार में स्कूल कॉलेज सब जो जितने भी शैक्षणिक संस्थान जहाँ पे पढ़ाई होती है वो सब खुलना शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ बताया गया है कि ये अगले माह से ऐसे ही स्थिति कोरोना के सुधार की स्थिति रही तो खुल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे बताया गया है कि कोरोना के संक्रमण की स्थिति अगर सुधरती है तो बिहार सरकार शैक्षणिक संस्थान को खोलने के पक्ष में है। तो दोस्तों देखिए, पहले तो खुलेगा तो हायर एजुकेशन वाले ही का स्कूल कॉलेज खुलेंगे, उसके बाद छोटे बच्चे वाले। तो इन्होंने साफ साफ बोल दिया है कि जितने भी शैक्षणिक संस्थान है वो अगले महीने से खुल सकते हैं, और ऐसा उम्मीद भी है क्योंकि कोरोना का केस लगातार कम हो रहे हैं तो हो सकता है अगले महीने में ओपन हो जाएगा स्कूल कॉलेज। उसके बाद देखिए यहाँ पे यूनिसेफ भी बोल दिया है कि स्कूल खोलने का वक्त आ गया है, तो अब अगर स्कूल कॉलेज ओपन हो जाता है तो फिर ऑनलाइन Exam की कोई मायने नहीं रहता है, वो हर हाल में ऑफलाइन ही Exam लेगा। उसके बाद देखिए कि अगर कॉलेज खुलता है तो कब खुलेगा और Exam है वो कब होगा। तो देखिए कॉलेज अगर खुलेगा तो जून में तो खुलने वाला नहीं है, साफ बोला है कि अगले महीने से खुलेगा, यानी कि जुलाई में खुलने वाला है। तो जुलाई में अगर फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई खुल जाता है तो आपका जो Exam है वो लास्ट तक यानी कि लास्ट जुलाई में ले लेगा। अगर इससे लेट होता है यानी पंद्रह से जुलाई से खुलता है तो फिर आपका Exam अगस्त के फर्स्ट वीक तक जा सकता है। तो दोनों संभावना भी है। अभी तो पहले इस बात पे अभी पूरा निर्णय साफ साफ नहीं हुआ है कि आपका स्कूल कॉलेज है वो कब से खुल रहा है। तो अगर फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई खुल जाता है तो आपका लास्ट वीक में एग्ज़ाम हो जाएगा, क्योंकि देखिए पाँच ही पेपर आप लोग का मैक्सिमम पाँच है, तो पाँच पेपर का एग्ज़ाम लेने में बहुत ज़्यादा समय लगेगा नहीं, तो ये चाहेगा तो ले लेगा। लेकिन अभी देखिए, अभी वेट कीजिए, अब जब तक कॉलेज नहीं खुल जाता तब तक एग्ज़ाम के लिए इसका शेड्यूल नहीं आएगा, यानी कि शेड्यूल दे भी दे लेकिन फॉर्म वगैरह भरवा देगा, लेकिन एग्ज़ाम का शेड्यूल बाद ही में देगा। तो अभी इसका दोनों सस्पेंस है, जुलाई लास्ट जा सकती है, फिर अगस्त के फर्स्ट वीक में एग्ज़ाम हो सकता है। तो दोस्तों ये सारी बातें थी, ये वीडियो में मतलब खुद से नहीं बता रहा आपको, जो भी न्यूज़पेपर के माध्यम से हो या फिर यूजीसी के नोटिस के अनुसार हो उसी के अनुसार।
वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। Thank you.